Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब बात करें यहाँ पे अगले पॉइंट के बारे में। सी मेंबर्स पार्ट वन में समझा दिया है कि निफ्टी का ट्रेंड कैसा रहने वाला है, और मेंबर्स यस्टरडे को भी बताया था कि मार्केट में कुछ फॉल्स आ सकते हैं। ये आपको बेस्ट एग्जांपल आज निफ्टी के अंदर मिल चुका है। बैंक निफ्टी एक परसेंट, निफ्टी आधा परसेंट अप्रोक्सीमेटली फॉल करता हुआ दिखाई दिया। अब पूछे सर रीजन क्या है, तो देखो एफ आई की फिर से बड़ी सेलिंग है, 2200 करोड़ की सेलिंग है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, ये टेम्पररी सेलिंग है, ठीक है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है मेंबर्स। लेकिन यस मुझसे पूछे तो मार्केट में और सेलिंग आ सकती है, ठीक है। ये वर्टिकल निफ्टी का मूव था तो मार्केट में थोड़ी बहुत और सेलिंग आ सकती है, लेकिन मार्केट बहुत जल्द फिर से रिकवर करेगा। मुझसे पूछे सर कहाँ तक मैक्सिमम मार्केट नीचे जाएगा, 17,200। मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि फिक्स आएगा, लेकिन जो लेवल्स दिख रहे हैं, ठीक है, वो 17,200 तक के दिख रहे हैं, तो अगर फॉल आएगा तो 17,200 तक आ सकता है। क्लियर? अब मैं बस ध्यान से सुनना, हमारी ये वीडियो इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, हमारा लॉजिक इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, ठीक है। तो पॉइंट फोकस करना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाते हैं। फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और हमारी analysis one of the best हो जाती है। काफी लोगों को IOLCP के अंदर प्रॉफिट मिला है, प्रॉफिट मिला है मेरे भाई, प्रॉफिट बुक एंड एग्जिट, ठीक है। अगली बात करने जाए मैं बस अब ध्यान से सुनना। अब सभी को पता है कि जी सोनी का मर्जर हुआ है और ये मर्जर में प्रॉब्लम किसको थी, इन्वेस्को, ठीक है। तो इन्वेस्को ने बीच में यहाँ पे कोर्ट में केस दाखिल किया था, कुछ एबीसी प्रॉब्लम चल रहे थे, लेकिन अभी के लिए इन्वेस्को 7.8% का स्टेक सेल करने वाला है ब्लॉक डील के जरिए, ठीक है। ब्लॉक डील यानी कि कोई बेचने वाला होगा, कोई खरीदने वाला होगा। बेचने वाला कौन है ये तो पता है, खरीदने वाला कौन है वो कल पता चलेगा, ठीक है। अगर आपको पता है कमेंट कर सकते हैं। लेकिन मेंबर्स ये न्यूज़ नेगेटिव हो जाती है क्योंकि बहुत बड़ी सेल है, ठीक है। 7.5% का सेल है, ये वन ऑफ द बिगेस्ट आप कंसीडर कर सकते हैं, एक तरह से ओएफएस कंसीडर कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि रुचि सोया का ओएफएस आया था वैसे ही आप बिगेस्ट कंसीडर कर सकते हैं। तो इसकी वजह से जी एंटरटेनमेंट का स्टॉक बहुत बड़ा फॉल करेगा। तो कल आप ये ध्यान में रखिएगा, मेरे हिसाब से कल फॉल एक आ सकता है 270 250 शायद एक टच कर सकता है। मैं आप यहाँ पे गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन शायद टच कर सकता है। मुझसे पूछे तो अगर ये 250 260 आसपास मिलता है, लॉन्ग टर्म ट्रेडर है, अगर इंटरेस्टेड है ऐड कर सकते हैं, ठीक है। 250 अप्रोक्सीमेटली अगर वहां पे मिलता है, अगर नहीं मिलता है तो फिर अवॉइड कर लीजिएगा, ओके। लेकिन शॉर्ट टर्म में मत दिखेगा, क्लियर कट नोट, ना 2 महीने के लिए ना 5 महीने के लिए, ठीक है, क्लियर कट 1 ईयर के लिए। और अगर 250 टच करता है तो की बात है, वरना नहीं, ओके। लेकिन ये डेफिनेटली नेगेटिव न्यूज़ है, फोकस कीजिएगा।
अब मेंबर्स 8 APRIL को आरबीआई की पॉलिसी है, माना यह जा रहा है कि रेपो रेट अनचेंज हो सकता है, ठीक है। अब ये पॉजिटिव कंसिडर करें नेगेटिव, मान लो आप पॉजिटिव कंसिडर करेंगे तो उसका जो रिएक्शन होगा वो कल ही आपको पता चल जाएगा, निफ्टी रिकवर करेगा यानी कि रिएक्शन पॉजिटिव है, ठीक है। लेकिन इन्फ्लेशन मेंबर्स बहुत हैवी है, आप डेफिनेटली चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि सीएनजी के प्राइसेस, ठीक है, दिल्ली के अंदर या मुंबई के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर सात रुपए तक बढ़ चुकी है। ओके, डेफिनेटली इन्फ्लेशन पे पड़ेगा क्योंकि ट्रांसपोर्ट महंगा होगा, ट्रांसपोर्ट महंगा होगा तो बेसिक नीड होगी, ठीक है, वो ऊपर चली जाएगी, तो इन्फ्लेशन रेट डेफिनेटली ऊपर जाने वाला है, ठीक है। तो एक डेफिनेटली रेपो रेट में चेंज आना जरूर चाहिए, अगर नहीं आता है मेरे हिसाब से तो वो नेगेटिव कंसीडर किया जा सकता है। ओके, तो पॉइंट फोकस जरूर कीजिएगा, ये थोड़ा मेरे लिए तो नेगेटिव हो जाता है। अब मेंबर्स ध्यान से सुनिए, मॉर्गन स्टैनली का मानना यह है कि सेंसेक्स 75,000 टच कर सकता है बुल के सिनेरियो के अंदर। इन लोगों ने कंडीशन क्या रखी है, बुल केस, ठीक है, यानी कि मार्केट में तेजी होती है, पागलों की तरह तेजी होती है, ठीक है, तो उसको बोला जाता है बुल केस। तो 75,000 तक जा सकता है। और अभी कहाँ पे है, देखो अभी कहाँ पे मेंबर्स, अभी यहाँ पे ऑलमोस्ट 60,000 के अप्रोक्सीमेटली है, ठीक है। तो डेफिनेटली मार्केट में जो तेजी अब यहाँ पे एक्सपेक्ट करें मॉर्गन स्टैनली, मुझसे पूछे तो ये काफी तक पॉजिटिव रैली है और ये पॉसिबल है। जी हाँ मेंबर्स, पॉसिबल है, ठीक है, तो आपको कोई घबराने की वैसे जरूरत नहीं है। अब मेंबर्स एक नेगेटिव न्यूज मार्केट में आ चुकी है, वो है कोविड का नया वेरिएंट। अब मेंबर्स मार्केट में इतने खतरनाक वेरिएंट है ना, मतलब इतने अनलिमिटेड वेरिएंट है ना, अभी कहना मुश्किल हो जाता है कि ये कोविड कब खत्म होगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी चाइना में नया कोविड केसेस है, ठीक है, काफी कोविड केसेस बढ़ते हुए दिखाई दिए, तो आप कंसीडर कर सकते हैं कि मार्केट में एबीसी न्यूज की वजह से फॉल आ जाते हैं। अब डाउ जोन्स देखोगे तो आज भी डाउ जोन्स यानी कि अमरीकी बाजार आज भी फॉल है, नैस्डैक दो परसेंट फॉल कर गया, ठीक है। तो मार्केट में बहुत सारी नेगेटिव न्यूज की वजह से अगर अमेरिका का मार्केट गिरेगा तो इंडियन का मार्केट भी गिरेगा, ठीक है। तो मुझसे पूछे तो 17,600 के लेवल्स दिखाई दे सकते हैं। ओके, और अगर आप पूछोगे सर ये कोविड वेरिएंट आपको क्या दिखाई दे रहा है, कुछ न्यूज में बहुत स्ट्रांग है क्या, मेरे भाई इतना स्ट्रांग नहीं दिखाई दे रहा अभी के लिए, जहां तक सोर्सेस का मानना है, ठीक है। ओनली फर्स्ट केस यहाँ पे है और इतना भी स्ट्रॉन्ग केस नहीं दिखाई दे रहा। अब मेंबर्स सबसे बड़ी बिगेस्ट न्यूज हो जाती है IRCTC का ओएफएस। गवर्नमेंट यहाँ पे ओएफएस लाने वाली है, ठीक है, यहाँ पे स्टेक सेल करती हुई दिखाई दे सकती है और इसी की वजह से ये स्टॉक फॉल करता हुआ दिखाई दिया। तो मेंबर्स करना क्या है, अगर आपके पास कॉस्ट टू कॉस्ट है IRCTC, मुझसे पूछे तो एग्जिट कर लेना सेफ साइड के लिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म के लिए आपको प्रॉफिट नहीं मिलने वाला यहाँ पे। छह महीने कम से कम लगेंगे स्टॉक को एक ब्रेकआउट करने में। आप खुद मेंबर्स देखो, देखो मेंबर्स अक्टूबर से लेके आज यहाँ पे APRIL क्रॉस हो चुका है, अब तक एक ही रेंज में है, ठीक है। जब रैली होती है सब पागलों की तरह पीछे भागते हैं कि सर ये ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा। तो मैं बस मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि बड़े लॉन्ग टर्म स्टॉक में भी प्रॉफिट बुक करना सीखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो मेंबर्स, मान लो आपके पास IRCTC में 2 लाख है, ठीक है, एग्जांपल ले लेते हैं। अगर आपने यहाँ पे स्प्लिट से पहले 6000 पे जो प्रॉफिट बुकिंग आई थी, ठीक है, वहां पे प्रॉफिट आप बुक कर लेते और अदानी WILMAR के अंदर आप एंट्री कर लेते, तो अदानी WILMAR लिस्टिंग के बाद कितना बम्पर प्रॉफिट दिया है, ठीक है। फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करके तीसरा स्टॉक आएगा। तो मेरे भाई फंड्स, इसको बोलते हैं फंड्स रोटेट करना। क्या? फंड्स रोटेट करना। 6 महीने के लिए अगर स्टॉक यहाँ पे आप फंड्स स्टक करके बैठोगे तो खुद सोचो कि आप ट्रेडर कहलाओगे? नहीं ना। अगर आप मार्केट में एक्टिव हो, आपको पता ही ये मूवमेंट नहीं करेगा, तो क्या आप यहाँ पे इन्वेस्टर कहलाओगे? ठीक है, आप प्रॉपर इन्वेस्टर भी नहीं कहलाओगे। तो इसी की वजह से बोल रहा हूं मेरे भाई, एक बात समझो, अगर बड़ी प्रॉफिट बुकिंग दिखती है तो आपको स्टॉक में से एग्जिट करना है। क्यों? क्योंकि वो स्टॉक और फॉल करेगा, ठीक है। मान लो बड़ी प्रॉफिट बुकिंग यानी कि स्टॉक में और फॉल आ सकता है। ये दोस्तों सिंपल एग्जांपल था। यहाँ पे देखो, फर्स्ट टाइम जब बड़ी लोअर सर्किट लगी IRCTC में, ये इंडिकेशन था ये बंदा ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। बड़े प्लेयर्स ने माल हैवी में बेचे हैं, ऐसा अंदाजा मेंबर्स आपको बहुत सारे स्टॉक में मिलेगा, ठीक है। मेंबर्स मैं आपका सिर्फ 5 मिनट लूंगा, आपको बताना चाहूंगा, आपको अंदाजा बहुत सारे स्टॉक में मिलते हैं। जैसा कि हो जाता है बालाजी अमाइंस, यहाँ पे देखो कितना बड़ा फॉल था, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऊपर के लेवल कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा था, लेकिन ऊपर के लेवल से यहाँ पे फर्स्ट टाइम इतना बड़ा फॉल आया, ठीक है। ये अंदाजा था बड़े प्लेयर्स निकल चुके हैं। उसके बाद ये कभी भी लेवल टच नहीं किया। कौन सा? 4000 के ऊपर का लेवल, 4400 से फॉल करके 4000 तक गया, समझ रहे हो। तो हमेशा ये ध्यान में रखो कि 6 से 7% का इंट्राडे में फॉल आता है स्टॉक में, ठीक है। बुल रन में, मैं बस मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ, बुल रन में अगर स्टॉक वर्टिकल में ऊपर जा रहा है, लेकिन अगर 6 से 7% का फॉल आ रहा है, वो स्टॉक में बड़ी प्रॉफिट बुकिंग और आएगी और वो और फॉल करेगा, ठीक है। मैं सेम एग्जांपल आपको दूंगा अदानी पावर का। अभी अदानी पावर में कुछ भी नहीं है, लेकिन जब फॉल आएगा ना, ठीक है, इसका फॉल 15% का पकड़ लेना। मान लो 15% से फॉल ज्यादा आया अदानी पावर में, मेरे भाई वो कम से कम 6 महीने ले लेगा ऊपर आने में, ठीक है। तो अदानी पावर में भी ये फोकस करना। मान लो 5% का फॉल आया ना, 5%, 10% या 12%, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर 15% से ज्यादा फॉल आया तो मेरे भाई इसको तो फिर रिकवर करने में बहुत टाइम लगने वाला है, समझ रहे हो, लॉजिक क्लियर। और मेंबर्स एक आपको बताना चाहूंगा, ध्यान से सुनना, अगर आप हमारे वीडियो डेली फॉलो करते होंगे तो मैंने अदानी पावर का टारगेट आपको बोला था, ये अगला छोटू स्टॉक है, 250 के टारगेट होंगे एक साल के अंदर, जब ये 120 पे था। मिल गए मेंबर्स, ठीक है। कौन सा स्टॉक बेस्ट हो जाता है, टाटा पावर लो या अदानी पावर लो, मेरे भाई हमको लो, ठीक है। हम जो बोलते हैं उसको फोकस करो, वो सबसे बेस्ट हो जाता है। इतनी परफेक्ट एनालिसिस कोई माइका लाल नहीं है जो आपको प्रोवाइड करेगा।
ठीक है, बोलेंगे IRCTC ऊपर नहीं जाएगा तो नहीं जाएगा, बोलेंगे यहाँ पे ये स्टॉक ऊपर जाएगा तो वो जाएगा, ये आप डेफिनेटली देख सकते हैं। IOLCP का बेस्ट एग्जांपल हो जाता है। और बात करने जाए YES BANK, अब मेंबर्स कुछ न्यूज आ रही थी, हालांकि अफवाह है, मैं सीरियस नोट पे बोलना चाहूंगा इसको अफवाह कंसिडर अभी के लिए करो जब तक कंफर्मेशन कोई न्यूज ना जाए। अफवाह ये है कि अदानी ग्रुप शायद YES BANK को खरीद सकता है, ऐसा कुछ अफवाह है। अब मेंबर्स ये रूमर्स की वजह से YES BANK चांद फाड़ के ऊपर चला गया है। मुझसे पूछे तो इसको फॉलो मत कीजिए। अगर कुछ भी न्यूज ये रूमर्स साबित हो चुके, अगर कंफर्मेशन हो गया तो मेरे भाई और 20% फॉल कर लेगा, ठीक है। तो इसको रूमर्स ही रहने दो, आपको एग्जिट का मौका मिला है, एग्जिट सोचो, ठीक है। अगर कोई लॉन्ग टर्म है, 2 से 3 साल होल्ड करना चाहते हैं तो होल्ड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे पिछले 6 महीने के अंदर कंटाल चुके हैं स्टॉक से, ठीक है, जैसे कि IRCTC था, तो मेरे भाई निकल जाओ, ठीक है, फंड रोटेट करना सीख लो, ये बेकार है, ठीक है। मान लो 20 भी जाएगा तो भी मैं अभी यही बोलूंगा, क्योंकि अभी रूमर्स की वजह से ये स्टॉक चांद पे गया है, ठीक है। टेक्निकल एनालिसिस पूछे तो यहाँ पे 16 के टारगेट है, लेकिन मैं इसको आपको एग्जिट बोलूंगा जब प्राइस आ जाती है। तो मैं बस ये सभी स्टॉक है, हमें न्यूज़ की वजह से फोकस में रह सकते हैं। फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन ले लेते हैं कि सर क्रिएटिव में क्या करना चाहिए, ऐड करना चाहिए, एवरेज करना चाहिए। देखो एज अ डिस्क्लेमर मेरे पास भी क्रिएटिव का स्टॉक है, ठीक है। यहाँ पे एक बार क्रिएटिव का स्टॉक देख लेते हैं स्टॉक कहाँ पे ट्रेड करा है। सी मेंबर्स आज 2% फॉल है, लेकिन मुझसे पूछे तो ये सपोर्ट पे है। देखो स्टॉक ऊपर गया, नीचे आया, वर्टिकल ऊपर गया, अभी ये सपोर्ट ले सकता है, यहाँ से बेस बनेगा फिर ऊपर जाएगा, ठीक है। तो मुझसे पूछे तो ये अभी 15 दिन कम से कम ले लेगा नया वीक 52 एक हाई क्रॉस करने के लिए, लेकिन जैसे ही ब्रेक करेगा स्टॉक में बड़ी मोमेंटम आ सकती है। तो इसको फोकस जरूर करना, फॉल ज्यादा नहीं हो रहा है लेकिन स्टॉक मेरे हिसाब से जल्दी, माफ कीजिएगा, जल्दी मोमेंटम कर सकता है। ओके, लॉजिक फोकस कीजिएगा। लेकिन मुझे पूछे कि सर एवरेज करूं, अभी मेरे भाई वेट कर लो, अभी थोड़ा वेट ही कर लो क्योंकि फंड स्टक हो जाएंगे, ठीक है, तो वेट ही कर लो, बेटर है। और अगर शॉर्ट टर्म का व्यू है, आपको एग्जिट करना है तो डेफिनेटली इस पुल बैक में आप एग्जिट कर सकते हैं। IOLCP, सर IOLCP में क्या करना चाहिए? Short term trader profit book, इसको प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि जब मैंने आपको प्रोवाइड दिया था यहां से दिया था अप्रोक्सीमेटली थ्री फिफ्टी या 400 से दिया था, 100 पॉइंट की रैली आराम से आ चुकी है 125 पॉइंट्स की। अप्रोक्सीमेटली आप कंसिडर कर सकते हैं 22 या 25% की प्रॉफिट बुक कर लीजिए। शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स थोड़ा फॉल होके साइडवेज होके ये फिर ऊपर जाएगा, ठीक है। 600 के टारगेट इंटेक है, लेकिन 6 महीने लगेंगे, तो थोड़ा फॉल करेगा, बाद में ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए प्रॉफिट बुक क्लियर। एक हो जाते हैं Khaitan chemical. Sir Khaitan chemical में क्या हो रहा है यहाँ पे एक बार देख लेते हैं।
देखो मेंबर्स, ये टेंशन वाली बात देखो कैसे मूव करे, खुद सोचो ना। देखो फॉल किया, ऊपर गया, ट्वेंटी डे वहां पे सपोर्ट, फिर ऊपर, फिर ट्वेंटी डे वहां पे सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट लेकर टाइम स्पेंड करेगा फिर ऊपर जाएगा, ठीक है। कोई घबराने की जरूरत नहीं है, ये टेम्पररी सपोर्ट है। अगर पैनिक लग रहा है तो एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी वैसे घबराने की जरूरत नहीं। अगर मुझसे पूछे सर प्राइस मेरी आ जाएगी क्या अगर मैं एग्जिट करता हूँ 138 पे, डेफिनेटली आपकी 138 की प्राइस ऑल टाइम हाई की वो आ जाएगी, कोई टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। तो कोई घबराने की जरूरत नहीं, क्वालिटी स्टॉक है और अभी केमिकल सेक्टर फर्टिलाइजर स्टॉक ऊपर जा रहे हैं, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है। रुचि सोया, सर रुचि सोया एफपीओ में क्या करना चाहिए? देखो मैं बस एज अ डिस्क्लेमर मेरे को अलर्ट हो चुका है, ठीक है। पाँच परसेंट के लिस्टिंग गेन के चांसेस है। मुझसे पूछे तो मैं इसको होल्ड करूंगा, क्योंकि एफपीओ के बाद कम से कम पाँच महीने के बाद ये स्टॉक मुझसे पूछे तो बारह सौ तक के टारगेट दिखाई दे रहे हैं। तो मैंने एफपीओ पे अप्लाई किया था सिक्स फिफ्टी पे, बारह सौ दिखेगा तो मैं पचास परसेंट एग्जिट कर दूंगा, बाकी पचास परसेंट होल्ड करूंगा, ठीक है। तो मेरे को तो ऑलरेडी यहाँ पे डबल प्रॉफिट मिल चुका होगा छः महीने के अंदर। तो आप भी अगर इंटरेस्टेड है वो कर सकते हैं, लेकिन मुझसे पूछे तो शॉर्ट टर्म का व्यू है तो जैसे ही आ, लिस्ट होता है एफपीओ कब होगा, आठ APRIL को अप्रोक्सीमेटली, जहां तक मुझे पता है, ठीक है। अगर शॉर्ट टर्म का व्यू एग्जिट कर सकते, छह महीने का व्यू है, ये बंदा और ऊपर जाएगा, क्लियर। और हो जाता है अदानी WILMAR. सर अदानी WILMAR में लॉन्ग टर्म के लिए कब बाई करूं? मेरे भाई गाड़ी छूट चुकी है अब मुझसे पूछे तो, क्योंकि यह वर्टिकल मूव है, 360 से 600 गया है। बार बार पकड़ पकड़ के बोला था, मतलब मतलब मैं पागल हो गया था बोल बोल के मेरे भाई ये 1000 जाएगा। 200 का स्टॉक 1000 एक साल के अंदर कोई माइका लाल नहीं है। मैं मेंबर्स में पागल नहीं हूं कि आपको ये बोलूंगा 1000 के टारगेट है। कोई स्टॉक में बोला है क्या मैंने इतने बड़े टारगेट बोला है क्या? तीन गुना चार गुना टारगेट कभी भी बोला है क्या कोई स्टॉक के अंदर, वो भी एक साल के अंदर, ठीक है, वो भी क्वालिटी स्टॉक के अंदर। जैसे कि मैं बोलूँ कि भाई जो रिलायंस का स्टॉक है 2600 के आसपास स्टॉक होगा, ओके। तो मैं मैंने कभी आपको बोला कि रिलायंस यहाँ पे छः हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार जाएगा क्या? एच डी एफ सी में बोला है क्या? अदानी पोर्ट में बोला है? नहीं ना, ठीक है। मैंने किस में बोला है? सिर्फ अदानी WILMAR में बोला है। क्यों? खुद सोचो ना, मैंने अदानी गैस में भी बोला कि इतना बड़ा टारगेट है? नहीं ना। तो ये लॉजिक था मेंबर्स, ये मेरा लॉजिक इतना सटीक क्यों है वो मैं आपको समझा रहा था। अब अभी भी नहीं समझते मेरे भाई, मैं अब डेफिनेटली बोलना चाहूंगा आप गलत लोगों को फॉलो करें, ठीक है। इतना परफेक्ट एनालिसिस मैं बता रहा हूं मेरे भाई, आप मैं खुद अपने स्क्रीनशॉट रख रख के मैं पागल हो गया हूँ, ठीक है। अभी भी विश्वास नहीं तो मैं क्या बोल सकता हूँ, ओके। तो जो फॉलो मैं बोल रहा हूँ वो फॉलो करो एक बार, ठीक है। बाद में मान लो आपको एक्सेप्ट करना नहीं करना है, आप पे डिपेंड हो जाता है, लेकिन जो बोल रहा हूँ वो सुनो। अगर आपके फैमिली मेंबर्स नहीं सुन रहे या तो आपके फ्रेंड जोन नहीं सुन रहे तो उनको बोलो मेरे भाई इसको तो फॉलो करो एक बार, ठीक है। जो व्यूज आते हैं वो अच्छा नहीं होता ऐसा हर बार, समझ रहे हो, वो तो प्रमोट करके भी आ जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट ध्यान में जरूर रखना। चलिए मैं बस यहाँ पे वीडियो क्लोज करता हूँ। बहुत सारे लोगों की क्वेरी मैंने शॉर्ट आउट कर दी है। Wilmar को ऐड करना है, थोड़ा नीचे आने दीजिए, बाकी मेरे पास अभी कोई आपके पास, आपके लिए कोई आंसर नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो जाता है 570 का, ओके। और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है, छोटी सी पेड मेंबरशिप है, पाँच महीने की फ्री मेंबरशिप आप हमारी, आप हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन करके ले सकते हैं, और या तो आप हमारी eight hundred rupees per month की पेमेंट करके हमारी वन मंथ की मेंबरशिप ले सकते हैं। अगर पेमेंट कर देते हैं, क्लाइंट आईडी आ जाती है, कुछ भी हो जाता है तो आप हमको स्क्रीनशॉट ईमेल कर दीजिएगा, ओके। और फ्री टाइम के अंदर मेंबर्स हमारे वीडियो देखे काफ़ी क्वालिटी हो जाते हैं। टाटा पावर अभी भी रॉकेट करा है, जो बोला था वो हो रहा है, ठीक है। तो वीडियो फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।